दो हजार चौबीस मोहिनी एकाजशी कब है? जाने सही डेट शुब मुहूर्थ, पूजा मंत्र और व्रत का महेत्व हिंदू धर्म में एकाजशी व्रत का विशेश महेत्व है इस दिन व्रत और पूजा आर्चना करने से सभी पापों से मुक्ती मिलती है और विश्णु जी हर मुराद को पूरी करते हैं दो हजार चौबीस हर महीने में दो एकाजशी पड़ती है जिन्हें अलग-अलग नामों से जाना जाता है वैशाक शुकल पक्ष में आने वाली एकाजशी को मोहिनी एकाजशी कहा जाता है एकाजशी वरत भगवान विश्णु को समर्पित है ऐसे में इस दिन उपवास रखने और विधिपूरवक पूजा करने से सभी मनोकामनाओं की पूर्ती होती है वहीं इस एकाजशी के दिन वरत रखने से व्यक्ती को समस्त मोहवबंधनों से मुक्ती मिलती है और वह जीवन में एक के बाद एक तरक्की करता चला जाता है तो आये जानते हैं कि इस साल मोहिनी एकाजशी का वरत कब रखा जाएगा और पूजा मंत्र महूर्त क्या रहेगा मोहिनी एकाजशी वरत दो हजार चौबीस तिथी और शुब मुहूर्त हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाक शुकल पक्ष एकाजशी तिथी का आरंब 18 मई को सुबह 11 बजकर 22 मिनट से होगा जबकि एकाजशी तिथी का समापन 19 मई 2024 को 2 पर 1 बजकर 50 मिनट पर होगा उद्या तिथी के मुताबित मोहिनी एकाजशी वरत 19 मई 2024 को रखा जाएगा मोहिनी एकाजशी की पूजा के लिए शुब मुहूर्त 19 मई को सुबह 7 बजकर 10 मिनट से 2 पर 12 बजकर 18 मिनट तक रहेगा मोहिनी एकाजशी का पारण 20 मई को सुबह 5 बजकर 28 मिनट से सुबह 8 बजकर 12 मिनट के बीच किया जाएगा मोहिनी एकाजशी वरत 2024 पारण समय मोहिनी एकाजशी वरत का पारण 20 मई सुम्वार को किया जाएगा उस दिन आप व्रत का पारण सुबह पांच बजकर 28 मिनट से सुबह आठ बजकर 12 मिनट के बीच कभी भी कर सकते हैं मोहिनी एकाजशी का महेत्व धार्मिक मानिताओं के मुताबिक समुद्र मंथन के बाद जब देवदामवों में अमरित से भरा कलश पाने के लिए विवाद हो गया था तब वैशाक शुकल पक्ष की एकाजशी को भगवान विश्नु ने मोहिनी नामक स्त्री का रूप धारण किया था मोहिनी रूप में भगवान विश्नु ने दामवों को मोहित कर लिया था और उनसे अमरित भरा कलश लेकर देवताओं के हवाले कर दिया था जिसे पीकर सभी देवता अमर हो गए कहते हैं कि तभी से वेशाक शुकल पक्ष की एकाजशी को मोहिनी एकाजशी के नाम से जाना जाने लगा ऐसी है कि यदि कोई व्प्ति मोहिनी एकाजशी वरत को पूरी निष्ठा के साथ करता है तो उसे तीर्थ यात्रा करने, दान देने या यग्य करने से भी अधिक पुने प्राप्त होता है वरत का पालन करने वाले को एक हजार गायों का दान करने के सामान पुने की प्राप्ती होती है इस वरत को करने वाले को जम मृत्यू के चक्र से मुक्ती मिलती है और मोक्ष प्राप्थ होता है मोहिनी एकाजशी का हिंदू पौरानिक कथाओं में बहुत महत्व है वरत के दौरान इन बातों का रखें ध्यान मोहिनी एकाजशी के दिन तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ने चाहिए मोहिनी एकाजशी का उपवास निर्जला रखना चाहिए इस दिन पानी भी नहीं पीना चाहिए मोहिनी एकाजशी पर सुबह जल्दी सनान करना चाहिए इस दिन साबुन से नहीं नहाना चाहिए मोहिनी एकाजशी तिथी को चावल से बनी चीजों का सेवन नहीं करना चाहिए भगवान विश्णु को जब भोग लगाएं तो तुलसी की पत्यां जरूर डालना चाहिए तामसिक चीजों मास, शराब, लहसुन, प्यास का सेवन नहीं करना चाहिए पूजापाथ और धर्म से जुड़े कारे करने चाहिए गरीबों को दान करना चाहिए मोहिनी एकाजशी तिथी के दिन अगर आप पीपल के पत्ते पर श्री हरी लिखकर 21 पत्ते को भगवान श्री हरी विश्णु के चर्णों में अर्पित करते हैं तो सभी बिगड़े काम बनेंगे आपके सुखत समाचार की भी प्राप्ती होगी मोहिनी एकाजशी के दिन ब्रह्मा मुहूर्त में सनान करने के बाद पीला वस्त्रधारन करना चाहिए इस दिन भगवान विश्णु की पूजा आराधना करनी चाहिए दूथ और चावल से बनी खीर का भोग लगाना चाहिए भगवान श्री हरी विश्णु जल्दी प्रसन होते हैं और मंचाहा वर प्रदान करते हैं केले के पेर की पूजा केले के पेर की पूजा से भगवान विश्णु और माता लक्ष्मी भी प्रसन होती है अगर आप मोहिनी एकाच्छी तिथी के दिन केले के पेर के समक्ष गी का दीपक अर्पित करते हैं एकाच्छी तिथी में विधी विधान पूर्वक पूजा आराधना करने से आर्थिक संकट समाप्त होगा घर से दरिद्रता दूर होगी मोहिनी एकाच्छी पूजा विधी इस दिन लोग पूरे दिन अन का एक दाना खाए बिना ही वरत का पालंग करते हैं उपवास एक दिन पहले दश्मी से ही शुरू हो जाता है इस दिन उपवास रखने वाले सूर्यास्त से पहले एक बार सात्विक भोजन करते है एकाच्छी पर पूर्ण उपवास होता है जो द्वाच्छी तिथी को पारण तक जारी रहता है ऐसा माना जाता है कि मोहिनी एकाच्छी वरत के अगले दिन दूद पीना चाहिए मोहिनी एकाजशी व्रत का पालन करने वाले को सूर्योदय से पहले उठ जाना चाहिए तिल और कुछ से जल्दी सनान करना चाहिए उसे दश्मी की रात को जमीन, फर्ष, पर सोना चाहिए शद्धालु दिन भर अपने आराधे देवी देवता की पूजा आरचना करते हैं और रात भर भजन गाते हैं और श्री कृष्ण की स्तुती में मंत्रों का उच्चारण करते हैं कुछ लोग स्वास्थे संबंधी जटिलताओं के कारण उपवास के सक्त नियमों का पालन नहीं कर सकते हैं वे मोहिनी एकाजशी पर आंशिक उपवास या वरत का पालन कर सकते हैं फलाहार खाने की अनुमती है मोहिनी एकाजशी के दिन चावल और सभी प्रकार के अनाज का सेवन करना मना है इस दिन विशेश मंडब भगवान विश्णु की मूर्तियों के साथ तयार किया जाता है भक्त भगवान की चंदन, तिल, रंग बिरंगे फूलों और फलों से पूजा करते हैं तुलसी के पत्ते चराना बहुत ही लाबदायक होता है वैदिक जोतिश शास्तर के अनुसार, मोहिनी एकाजशी के दिन सुबह उठकर सनान करें उसके बाद साफ सुथरा वस्तर पहनें बाद में घर के मंदिर की साफ सफाई अच्छे से करें और मंदिर में दीप प्रज्वलित करें दीपक जलाने के बाद भगवान विश्णू को जल से अभिशेक करें अभिशेक करने के बाद भगवान विश्णू को वस्तर पहनाएं वस्त्र पहनाने के बाद भोग अर्पित करें और सच्चे मन से विधिवत पूजा करें। अंत में आरती करें और क्षमायाचना करें। सभी लोगों में प्रसाद वितन करें। मोहिनी एकाच्छी पूजा सामगरी लिस्ट गंगाजल, चौकी, सुपारी, तुलसी दल, नारियल, चंदन, पीला कपड़ा, आम के पत्ते, कुमकुम, फूल, मिठाई, अक्षत, लौंग, पंचमेवा, धूप, दीप, फल भगवान विश्नु और मा लक्षमी की प्रतिमा आ अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, तो कृप्या वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को शेर करना ना भूले कमेंट में हर हर महादेव लिखे, महादेव आपकी सभी मनोकामना पूर्ण करें